Hello friend, welcome back to my YouTube channel Mama Baby Guide. I hope आप सबकी प्रेगनेंसी हेल्दी होगी, स्वस्थ होगी। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ प्रेगनेंसी के सातवें महीने के बारे में। सो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी का सातवां महीना, जैसे कि प्रेग्नेंट महिला थर्ड ट्राइमेस्टर में एंटर हो चुकी है। थर्ड ट्राइमेस्टर की शुरुआत सातवें महीने से होती है और आज हम इस वीडियो में प्रेगनेंसी के सातवें महीने के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। बच्चे के विकास कहाँ तक हो चुकी है, कौन कौन सी अंग की बनावट हो चुकी है, प्रेग्नेंट महिला के बॉडी में क्या-क्या नया बदलाव आने वाला है और क्या-क्या बदलाव जो है होने, होने वाले हैं, इन सब सारे चीजों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। आपके थर्ड ट्राइमेस्टर की शुरुआत हो गई है और कोई भी चीज आपसे मिस ना हो सके जिसके कारण आपके शिशु में किसी भी प्रकार की कमी रह जाए, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिए और अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं गर्भस्थ शिशु के हाइट के बारे में। इस समय गर्भस्थ शिशु का हाइट 32 सेंटीमीटर से 38 या 9 सेंटीमीटर तक हो सकता है। इसी के बीच में हाइट होता है, क्योंकि बहुत सारे महिलाएं जो हैं जिनकी लंबाई के अनुसार उनके गर्भस्थ शिशु की लंबाई की भी अनुमानित किया जाता है। साथ ही गर्भस्थ शिशु की वेट की बात करें तो इस समय गर्भस्थ शिशु का वेट 1 केजी से लेकर 1.3 या 4 केजी ग्राम तक हो सकता है, क्योंकि ये भी आपके प्रेगनेंसी हेल्दी है या कैसा है इस पर भी निर्भर करता है। क्योंकि यदि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है तो 1 केजी ग्राम से ऊपर ही आपके बेबी का वेट होगा और आपकी प्रेगनेंसी अनहेल्दी है, कुपोषित प्रेगनेंसी, आपका बच्चा गर्भ में कुपोषित के स्तर पे है तो उसकी वेट बहुत ज्यादा कम हो सकती है। तो ऐसे डॉक्टरों के अनुसार, अल्ट्रासाउंड के अनुसार आपके गर्भ में बेबी की हाइट और वेट के बारे में हम पता करते डॉक्टर पता करते हैं और यह बताते हैं कि आपका प्रेगनेंसी हेल्दी है या अनहेल्दी है। और साथ ही साथ ऑर्गन डेवलपमेंट के बारे में बात करें तो गर्भस्थ शिशु के ऑर्गन डेवलपमेंट में सबसे इम्पोर्टेंट होता है उसके लंग्स। इस समय तक गर्भस्थ शिशु का लंग्स जो है मैच्योर हो गए होंगे। इस समय 7 मंथ में यानी कि प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर की शुरुआत में ही डॉक्टर आपको एक इंजेक्शन दे सकते हैं, या ऐसा भी कह सकते हैं अगर लंग्स की मैच्योरिटी में थोड़ी बहुत परसेंट की कमी भी रह गई है तो डॉक्टर इस समय लंग्स मैच्योरिटी के लिए इंजेक्शन लगाएंगे। इसे हम टीकाकरण भी कहते हैं। इस टीके से बेबी के लंग्स में मैच्योरिटी आएगी और बेबी बाहर आने की यानी कि बाहर की दुनिया में सर्वाइव कर सके ऐसा उसकी इम्यूनिटी हो सकती है। दूसरा होता है बॉडी ऑफ पार्ट्स, जैसे कि आंख, नाक, कान, ऐसे बाहरी भाग जो होती हैं उन सब के बारे में बात करें, उन सबको शिशु महसूस करने लग जाता है अंदर से ही, क्योंकि थर्ड ट्राइमेस्टर तक कहीं ना कहीं आपने सुना होगा कि सातवें महीने में भी बेबी बॉर्न हो जाता है। तो इस समय तक सारे बॉडी ऑफ पार्ट्स बेबी का मैच्योर हो चुका होता है, इसलिए बेबी सारी चीजों के महसूस करने लगता है, सुनने लगता है।
स्माइल करने लगता है सारी चीजों को, जैसे कहते हैं उसकी अभ्यास होने लगती है यहीं से। इस समय तक गर्भ में बेबी गर्भ में बेबी की आंखें खुल रही होगी, बंद हो रही होगी, बेबी का नींद की क्राइटेरिया भी सेट हो चुकी होगी। कभी कभी बेबी दिन में भी सो रहा होगा, कभी कभी दिन में हलचल भी कर रहा होगा। ये आपको कब फील होता होगा? जब आपकी बेबी की मूवमेंट बहुत तेजी से फील हो रहा होगा, उस समय आपकी बेबी जगे होंगे और आपके गर्भ में बेबी की हलचल जब आपको महसूस होता होगा, उस समय गर्भ में बेबी की गर्भ में बेबी जाग रहा होगा। जब आपको लगे कि कम से कम आधे घंटे तक गर्भ में बेबी आपका शांत है, आपको मूवमेंट थोड़ा सा भी फील नहीं हो पा रहा है, इस समय बेबी सोया हुए रहता है। इस समय बेबी के कानों में वॉइस भी जा रहे होंगे और बेबी जैसे आप टच करेंगे बेबी महसूस कर पाएगा, जैसे बेबी से कुछ बात करेंगे बेबी रिस्पॉन्ड कर पाएगा, क्योंकि आप आप खुद से फील करते होंगे कि जिस समय आपकी मूड हैप्पीनेस रहती है उस समय बेबी बहुत ज्यादा मूवमेंट करता रहता है। और जहां आप शोरगुल वा, शोरगुल वाले एरिया में जाते हैं उस समय वहां बेबी कभी कभी बहुत अचानक से झटके से मूव करता है, क्योंकि बेबी वहां डर जाता है और डरने की वजह से आपको बहुत जोरों वाली किक महसूस होती है, बेबी के हाथ पाँव से भी हो सकती है। जैसा कि बेबी हाथ पाँव बहुत जोरों से मार रहा है, वो जस्ट एक बार या दो बार आपको ऐसा फील होगा। इस समय आपको समझ जाना चाहिए कि उस वाले एरिया में बेबी जो है कंफर्टेबल नहीं है, वहां से आपको तुरंत हटना चाहिए। इसीलिए कहा जाता है कि थर्ड ट्राइमेस्टर से बेबी के सब ऑर्गन्स का डेवलपमेंट अच्छे से हो चुका होता है, बेबी सारी चीजों को फील करने लगता है। इसलिए कहा जाता है कि इस समय आपको अच्छी अच्छी म्यूजिक सुननी चाहिए, म्यूजिक के धुन सुननी चाहिए, आपको अच्छी अच्छी बुक्स पढ़नी चाहिए, जिससे कि बेबी के ब्रेन मस्तिष्क में इसका असर पड़े और आपका बेबी बुद्धिमान और इंटेलिजेंट हो। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये वीडियो कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइएगा और ये भी कमेंट्स में बताइएगा आपकी प्रेगनेंसी की कौन सी ट्राइमेस्टर चल रही है। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Thank you, thanks for watching my video.